Hello guys, welcome to clinical doctor. तो आज हम पढ़ने वाले हैं UPKALPANA OF KWATHA KALPANA। So let's start the video. तो पहली जो उपकल्पना है क्वाथ कल्पना की वो है प्रमथ्य कल्पना। तो देखते हैं क्या है ये। Pramathya is a liquid preparation slightly different from that of Kwath Kalpana. In Kwath Kalpana, drugs are added in coarse powder form during the process, whereas in Pramathya the drugs are added in the form of kalka. तो प्रमथ्य कल्पना क्या है कि देखिए प्रमथ्य कल्पना और क्वाथ कल्पना वैसे तो दोनों सेम है, ठीक है, दोनों में बॉइलिंग प्रोसेस इन्वॉल्व है, दोनों में लिक्विड प्रिपरेशन होता है, लेकिन फ़र्क क्या है कि इसमें जो ड्रग यूज़ होता है, प्रमथ्य कल्पना में जो ड्रग यूज़ होता है वो कल्क के फॉर्म में होता है, और जो क्वाथ कल्पना था उसमें हम जो ड्रग यूज़ करते थे वो पाउडर के फॉर्म में होता था, ठीक है। तो प्रमथ्य कल्पना में हम जो ड्रग यूज़ कर रहे हैं वो कल्क के कल्क के फॉर्म में, ठीक है। उसके बाद है प्रमथ्य का डेफिनेशन। तो Pramathya is the decoction obtained by boiling one pala 48 gram of औषध द्रव्य in kalka form and eight pala of water. तो प्रमथ्य जो है वो एक डिकॉक्शन है, मतलब कि एक टाइप का क्वाथ कल्पना है, ठीक है, मतलब क्वाथ कल्पना का उपकल्पना, तो सीधी सी बात है प्रोसेस सेम होता है। तो प्रमथ्य एक डिकॉक्शन है जिसमें जो कि हमें मिलता है एक पार्ट, मतलब कि वन पल 48 ग्राम औषध द्रव्य कल्क फॉर्म में लेने का और उसको ऐड करने का एट पल वाटर, ठीक है, मतलब कि three eighty four M L water में उसको ऐड करने का और उसको बॉईल करने का, तो उससे हमें मिलेगा प्रमथ्य। तो एक बार फिर से बताता हूँ प्रमथ्य कैसे मिलेगा। तो एक पल दैट इज़ 48 ग्राम कल्क फॉर्म में ड्रग लेना है और उसको एट पल that is three eighty four M L water में डाल देना है, ठीक है। फिर उसको बॉईल करना है और उसको बॉईल करने के बाद उसको वन फोर्थ पार्ट तक उसको रेड्यूस कर देना है। उसके बाद जो हमें मिलेगा उसको बोलते हैं प्रमथ्य, ठीक है। तो एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। Pramathya is the decoction obtained by boiling one pala 48 grams of औषध द्रव्य in kalka form and eight pala 384 ml of water. The boiling is carried out over mild fire in a stainless steel vessel of appropriate size and reduced to one fourth. It is later filtered to obtain two pala 96 ml of Pramathya. ठीक है, तो वही प्रोसेस है पूरा कि एक पल दैट इज 48 ग्राम कल्क फॉर्म में ड्रग लेना है और एट पल वाटर लेना है that is 384 M L water लेना है और उसमें ऐड कर देना है, ठीक है। ये किस में लेना है हमें, स्टेनलेस स्टील वेसल में लेना है। उसके बाद उसको ओवर माइल्ड फायर पे इसको बॉईल करना है, ठीक है। बॉईल करने के बाद उसको रेड्यूस करना है वन फोर्थ तक। उसके बाद उसको फिल्टर करना है और फिल्टर करने के बाद हमें ऑलमोस्ट टू पल दैट इज 96 एम एल तक हमें वो लिक्विड मिल जाएगा, ठीक है, वो फिल्ट्रेट मिल जाएगा और उसी को बोलेंगे हम प्रमथ्य। उसके बाद नोट क्या है, तो प्रमथ्य डिफर्स फ्रॉम क्वाथ कल्पना इन फॉलोइंग वेज। तो प्रमथ्य, अ, क्वाथ कल्पना से <clears throat> किन किन मामले में डिफर करता है, तो देखते हैं। पहला पॉइंट, फॉर क्वाथ kalpana the drug drugs are added in coarse powder form, whereas in pramathya they are added in the form of kalka. तो क्वाथ कल्पना में जो ड्रग था वो हम पाउडर फॉर्म में ऐड करते थे और प्रमथ्य में जो ड्रग है हम वो कल्क फॉर्म में ऐड करते हैं, ठीक है। Uh, in Kwath Kalpana the drugs and the water ratio is one is to sixteen and in Pramathya it is one is to eight. तो जो क्वाथ कल्पना है उसमें हम जो, अ, ड्रग और वाटर का रेशियो है वो लेते थे वन इज टू सिक्सटीन, मतलब कि वन पार्ट ड्रग लेते थे और सिक्सटीन पार्ट्स वाटर लेते थे। और जो प्रमथ्य है इसमें हम वन पार्ट ड्रग लेते हैं और एट टाइम्स वाटर लेते हैं, दैट इज एट पार्ट वाटर लेते हैं। उसके बाद है in Kwath Kalpana the liquid is boiled and reduced to one eight, whereas in Pramathya it is reduced to one fourth. तो क्वाथ कल्पना में हम लिक्विड को बॉयल करके रेड्यूस करते थे वन एट पार्ट तक और, अ, प्रमथ्य में ये, अ, it is reduce to one fourth part, मतलब प्रमथ्य में हम लिक्विड को वन फोर्थ पार्ट तक रेड्यूस करते हैं, ठीक है। तो the doses of pramathiya kalpana is also द्विपल 96 M L, that is same as that of Kwath kalpana. तो डोजेस के मामले में प्रमथ्य और क्वाथ कल्पना दोनों सेम है, ठीक है, दोनों का डोजेस सेम है, दैट इज द्विपल, द्विपल दैट इज 96 एम एल, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल्स में देख लेते हो, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल्स में दिया है औषध प्रमथ्य। तो औषध प्रमथ्य देख लेते हैं। हाफ पल 24 grams each of mustakalka and indriyakalka is taken in a clean stainless steel vessel and added with 8 पल thirty three eighty four M L of water. तो इसमें सबसे पहले क्या किया है कि हाफ पल 24 ग्राम मुस्तकल्क लिया है एंड 24 ग्राम इंद्रियवकल्क लिया है, ठीक है। उसको डाला है स्टेनलेस स्टील वेसल में। उसके बाद उसमें पानी ऐड किया है, दैट इज वाटर ऐड किया है, कितना, 8 पल, ठीक है, 8 पल वाटर ऐड किया है, दैट इज 384 एम एल। उसके बाद क्या किया है, the mixture is boiled over mild fire and reduced to 1/4 and filtered. अब जो वो मिक्सचर है उसको बॉयल किया माइल्ड फायर पे और उसको रेड्यूस किया 1/4 तक और उसको फिर फिल्टर कर लिया। फिल्टर करने के बाद द टू पल 96 M L of filtrate obtained is used as औषध द्रव्य। तो फिल्टर करने के बाद जो दो पल 96 एम एल जो फिल्ट्रेट हमें ऑब्टेन्ड हुआ है उसमें से जो मिला है, दो पल मिला है हमें जो फिल्ट्रेट, उसको हम यूज़ करेंगे एज ए औषध प्रमथ्य, ठीक है। तो औषध प्रमथ्य में जो ड्रग्स थे वो कौन से ले रहे हैं हम, तो मुस्तकल्क एंड इंद्रियवकल्क, ये दो कल्क लिए हमने।
ठीक है, कितना, 24 ग्राम्स तक। उसके बाद अभी क्या है, the freshly prepared and self cooled pramathiya is administered once और twice daily for many days along with specified ratio of honey to cure रक्त अतिसार रोग। तो ये कौन सी डिजीज में यूज़ होता है और कितना डोज इसका लेना पड़ता है, तो जो फ्रेशली हम प्रिपेयर करते हैं प्रमथ्य को, ठीक है, जो हम फ्रेशली हमने फिल्टर किया, फिर उसको हमने सेल्फ कूल होने दिया, फिर अब जो वो प्रमथ्य बना है उसको हमें लेना है दिन में एक बार या दिन में दो बार, आ, दिन में एक बार या दिन में दो बार डेली बेसिस पे हनी के साथ, ठीक है। ये इसका डोज है। और ये कौन सी डिजीज़ को ठीक करेगा, तो ये करेगा रक्त अतिसार रोग को, ठीक है। प्रमथ्य जो है औषध प्रमथ्य रक्त अतिसार रोग को ठीक करेगा। उसके बाद है नेक्स्ट UPKALPANA OF kwatha kalpana, तो ये कौन सी है, paniya kalpana, ठीक है। जो नेक्स्ट उपकल्पना है वो है paniya kalpana. तो paniya kalpana का जो डेफिनेशन है वो देख लेते हैं। वन पल 48 ग्राम ऑफ औषध द्रव्य and 64 pal that is 3 litres of water are taken together in a clean stainless steel vessel. The vessel is placed over mild fire, boiled and reduced to half, that is 32 pal 1.5 liters. तो इसमें वो ये क्या बोल रहे हैं कि 1 पल that is 48 ग्राम, 48 ग्राम औषध द्रव्य लेना है और उसको ऐड करना है 64 M L that is 3 litre of water में, ठीक है। और ये सब किस में करना है हमें, स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील वेसल में, ठीक है। स्टेनलेस स्टील वेसल में हमें 48 ग्राम औषध द्रव्य लेना है और 64 पल that is 3 litre of water लेना है, ठीक है। उसके बाद उसको माइल्ड फायर देना है, ठीक है। जो स्टेनलेस स्टील वेसल है उसको माइल्ड फायर देना है और फिर बॉईल करना है, ठीक है। बॉईल करने के बाद उसको रेड्यूस करना है हाफ तक, मतलब कि 32 पल that is 1.5 लीटर, मतलब 1.5 लीटर ऑफ लिक्विड जब तक नहीं बचता तब तक इसको बॉईल करने का है, रेड्यूस टू हाफ। उसके बाद क्या है, this liquid is later administered as panak for therapeutic benefits. ये पनक क्या होता है हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो it can also be used for pharmaceutical purposes, that, uh, that is it is cooked along with rice to prepare mand, peya, yusa etcetera dietary preparations, ठीक है। ये जो, uh, पेया, यूषा, मंद, ये सब जितने भी प्रिपरेशंस है इसको बनाने के लिए भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसको कुक करके राइस में ये सब प्रिपरेशंस बनाई जाती है। तो इसका अभी जो है paniya kalpana, इसका एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। paniya kalpana का एग्जाम्पल्स क्या है, तो षडंग पनीय, ठीक है, षडंग पनीय इसका एग्जाम्पल है। तो षडंग पनीय का इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होता है, तो उशीर 1 पार्ट, पर्पट 1 पार्ट, उड़ीसा 1 पार्ट, नागरा 1 पार्ट एंड चंदन that is 1 part. तो ये इंग्रेडिएंट हो गए। फिर मेथड ऑफ प्रिपरेशन देख लेते हैं इसका। The above mentioned 6 drugs are taken 1 part each in coarse powder form a clean stainless steel vessel. It is added with six, uh, 64 parts of water, placed over mild fire, boiled and reduced to half. Later, it is filtered and allowed to cool on its own.
ठीक है, तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या दिया है कि जो ऊपर सिक्स ड्रग्स बताए गए, ठीक है, सिक्स ड्रग्स जो बताए गए उनका कोर्स पाउडर, पाउडर फॉर्म लेना है, ठीक है, जितना जितना दिया है ना, जैसे वन वन पार्ट दिया तो सबका one one part coarse powder form लेना है, उसको स्टेनलेस स्टील वेसल में डालना है, फिर उसके उ-, अंदर सिक्सटी फोर पार्ट वाटर डालना है, ठीक है, सिक्सटी फोर पार्ट्स वाटर डालना है उसके अंदर, और फिर उसको इसमें, अ, माइल्ड फायर पे उसको बॉईल करना है। माइल्ड फायर पे बॉईल करने के बाद उसको रेड्यूस करना है हाफ तक, इतना बॉईल करना है कि वो रेड्यूस हो जाए हाफ तक टोटली, ठीक है। उसके बाद उसको फिल्टर कर लेना है और फिल्टर करने के बाद उसको ठंडा होने के लिए रख देना है, ठीक है, सेल्फ कूलिंग के लिए रख देना है। तो ये हमारा क्या बन गया, षडंग पनीय। षडंग पनीय हमारा प्रिपेयर हो गया। उसके बाद है डोजेस। डोजेस क्या है षडंग पनीय का, तो it is administered in the doses of two pala, that is ninety six M L twice और थ्राइस डेली टू क्योर पिपासा, ठीक है। तो इसका डोजेस क्या है, ये दिया जाता है दो पल, two ninety six M L दिया जाता है दिन में दो बार और थ्री, तीन बार, ठीक है। और ये कि-, कौन सी डिजीज को क्योर करेगा, तो ये करेगा पिपासा that is thirst and ज्वर दैट इज फीवर, ये डिजीज को ये ठीक करेगा, ठीक है। तो इसका डोजेस क्या है, टू पल ninety six M L twice और thrice daily to cure पिपासा एंड ज्वर फीवर। तो अभी इसमें नोट दिया है, the decoction which is boiled and reduced to one eighth quantity will be guru in nature. So here in Shadanga Paniya the liquid is reduced only to half, so it is good in the condition indicated above. तो इसमें क्या लिखा है कि जो हम डिकॉक्शन जो होता है, मतलब कि जो क्वाथ है जो हम बॉईल करते हैं, बॉईल करके जो प्रिपरेशन बना रहे हैं, वो अगर हम रेड्यूस करके जो लिक्विड है उसको वन एट क्वांटिटी तक लाएंगे तो वो जो लिक्विड है का नेचर है वो गुरु टाइप का होगा, ठीक है, जल्दी से डाइजेस्ट नहीं होगा। लेकिन षडंग पन्य में हम क्या करते हैं कि हम हाफ तक रेड्यूस करते हैं, ठीक है, वन एट नहीं हाफ तक रेड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से जो लिक्विड है वो गुड कंडीशन में रहती है, वो इतनी गुरु नहीं होती है, ठीक है, थोड़ी लघु टाइप की होती है, तो उसका इजीली डाइजेस्ट हो जाती है। तो यही बताना चाह रहा है कि वन एट पार्ट तक करेंगे तो लिक्विड का नेचर गुरु टाइप का होगा और हाफ पार्ट तक रेड्यूस करेंगे तो लिक्विड का नेचर थोड़ा लघु टाइप का होगा, मतलब कम गुरु रहेगा तो इजीली डाइजेस्ट हो जाएगा। तो ये हमारा दूसरा जो UPKALPANA था वो खत्म हो गया, दैट इज पन्य, पन्य खत्म हो गया, ठीक है। अब है उष्णोदक। अब इसमें एक बात कॉमन है कि क्वाथ, जैसे कि क्वाथ कल्पना है उसकी UPKALPANA ये, तो इसमें जो प्रोसेस है ऑलमोस्ट सेम ही है, क्वाथ कल्पना जैसा ही प्रोसेस है, बस खाली इसमें वाटर के क्वांटिटी हम जो ऐड करते हैं उसमें थोड़ा बहुत फ़र्क आ जाएगा, नहीं तो फिर जो हम जो रेड्यूस करते हैं उसमें जो रिडक्शन तक हम जो वेट करते हैं, कितना बॉयल होने के बाद कितना बचना चाहिए, उसमें थोड़ा फ़र्क आ जाएगा। किसी में हम वन बाई एट तक रेड्यूस करते हैं वाटर अपने लिक्विड क्वान्टिटी को, किसी में हम हाफ तक रेड्यूस करते हैं, तो बस ये इतना ही फ़र्क आता है, बाकी जो प्रोसेस है वो सेम रहेगा, सेम बॉयल करना, सब कुछ करना, सब सेम रहेगा, ठीक है। तो ये सिर्फ इतना ही फ़र्क होता है इन उपकल्पनाज में। तो अभी जो हम तीसरा पढ़ने जाएंगे वो है उष्णोदक कल्पना। तो उष्णोदक कल्पना में क्या है कि उष्णोदक is the boiled water in lukewarm state. तो उष्णोदक क्या होता है? उष्णोदक क्वाथ कल्पना की उपकल्पना है, ठीक है, ये तीसरी उपकल्पना है। तो इसमें हम क्या, उसमें भी क्या होता है कि जो नॉर्मल पानी होता है उसको बस गर्म करना है और उसको लिक्व-, लिक्वॉर्म स्टेट तक ये कर लेना है, अ, मतलब कि क्या बोलते हैं, लिक्वॉर्म स्टेट तक जब तक हो जाता है तब उसको छोड़ देना है। तो जो लिक्वॉर्म, लिक्वॉर्म स्टेट वाटर है उसी को बोलते हैं उष्णोदक, ठीक है। तो क्या है, उष्णोदक is the boiled water in lukewarm state, ठीक है। This boiling process certainly brings changes in its properties. Boiled water is a good आम पाचक एंड वातानुलोमक। तो, अ, वाटर को बॉयल करने से उसकी प्रॉपर्टीज में कुछ चेंजेस आते हैं, ठीक है। और ये जो बॉइल्ड वाटर होती है, जो लिक्वॉर्म स्टेट में जो ये बॉइल्ड वाटर होती है वो आम पाचक और वातानुलोमक के लिए बहुत बढ़िया होती है, ठीक है। ये क्या लिखा है इसमें, boiled water is a good आम पाचक एंड वातानुलोमक, ठीक है। अभी आगे क्या देखते हैं, to prepare ushnodaka, to prepare ushnodaka the clean and soft drinking water is taken in a clean stainless steel vessel. The vessel is placed over mild fire and the water is boiled. तो इसमें क्या बोलना चाह रहा है कि, अ, इस उष्णोदक प्रिपेयर करने के लिए हमें सबसे पहले एकदम क्लीन और सॉफ्ट ड्रिंकिंग वाटर लेना है, उसके बाद उसको स्टेनलेस स्टील वेसल में डालना है, उसके बाद उसको गर्म करना है, ठीक है। उसको माइल्ड फायर पे, मतलब एकदम धीमी आंच पे उसको गर्म करना है, ठीक है। उसके बाद क्या है देखते हैं, the boiling process is continued until one night. एक रात तक उस पूरी बॉइलिंग प्रोसेस को चालू रखना है, ठीक है, अ, जब तक कि वन एट पार्ट उसका रिड्यूस ना हो जाए, ठीक है। अब क्या लिखा है, वन फोर्थ और half part of water remains in the vessel, मतलब कि पूरी, अ, राइट, अ, पूरी नाइट के लिए उसको, अ, गर्म ग-, ये धीमी आंच पे बॉइलिंग प्रोसेस के लिए छोड़ देना है उस वाटर को, जब तक कि वो वन एट या वन फोर्थ या हाफ पार्ट उसका रिड्यूस ना हो जाए, मतलब कि सॉरी रिमेन उसके अंदर बच ना जाए, ठीक है। फिर से मैं एक बार बताता हूँ, the boiling process is continued until one night, ठीक है, वन नाइट वन एट वन फोर्थ और half part of water remains in the vessel. तो इसमें क्या लिखा है कि जो बॉइलिंग प्रोसेस है उसको धीमी आंच पे पूरी रात के लिए छोड़ देना है, ठीक है, धीमी आंच पे पूरी रात के लिए वो वाटर बॉईल होने देना है, ठीक है, जब तक कि उसमें वन एट वन फोर्थ या हाफ पार्ट ऑफ वाटर नहीं बच जाता वेसल में, ठीक है। और it is boiled and reduce to one third part, या फिर उसको गर्म कर, गर्म करते रहना है जब तक कि वो वन थर्ड पार्ट तक रेड्यूस नहीं हो जाता। जो लिक्विड है वो वन थर्ड पार्ट तक रेड्यूस नहीं हो जाता तब तक उसको गर्म करना है, ठीक है। जैसे ही वन थर्ड पार्ट तक रेड्यूस हो जाएगा उसको छोड़ देना है। तो जो लास्ट में जो बनेगा, ठीक है, जो लिक्विड जो बनेगी लास्ट में, मतलब कि गर्म करने के बाद, इतना गर्म करने के बाद जो इसमें जो दिया है कि इतना रेड्यूस करना है या फिर इतना बचना चाहिए, उतना बचने के बाद जो लिक्विड बनेगा उसी को बोलेंगे हम उष्णोदक, ठीक है। तो वो जो और कुछ नहीं है, बस एक नॉर्मल जो पानी है उसी को बस गर्म करना है और इतना गर्म करना है कि बस एक ल्यूकवार्म स्टेट तक आ जाए, मतलब कि वो ज़्यादा ना ठंडा रहे ना ज़्यादा गर्म रहे, ठीक है। उस स्टेट में आ गया तो फिर उस वाटर को बोलेंगे उष्णोदक, ठीक है। एक गर्म पानी और कुछ नहीं है, जो सादा पानी होता है, नॉर्मल गर्म जो पानी होता है उसी को बोलते हैं उष्णोदक। तो while preparing ushnodaka if only quarter part of the water is evaporated it mitigates pitta dosha. तो जो दीपिका है, दीपिका ये टीकाकार है, तो इनके अनुसार अगर जब हम उष्णोदक बनाते हैं, जब हम उष्णोदक बनाते हैं तो सिर्फ अगर क्वार्टर पार्ट अगर ये हुआ है, इवेपोरेट हुआ है, ठीक है, मतलब कि क्वार्टर पार्ट मतलब फोर्थ पार्ट अगर इवेपोरेट हो गया, वन, वन फोर्थ पार्ट अगर इवेपोरेट हो गया है वाटर का, तो वो जो है पित्त दोष को कम करेगा, ठीक है, पित्त शामक होगा, वाटर जो है पित्त शामक होगा। अगर if only quarter part is left, अगर वन फोर्थ पार्ट ही बचा है एंड थ्री फोर्थ पार्ट जो है वो इवेपोरेट हो गया, तो जो वो वाटर है वो मिटिगेट करेगा वात दोष को, मतलब कि वात दोष को कम करेगा, वात शामक। And if the water is half reduced, अगर पानी जो हम बॉईल कर रहे हैं धीमी आंच पे वो अगर हाफ रेड्यूस हो गया, ठीक है, हाफ कम हो गया, तो वो कफ दोष को कम करेगा, that is कफ शामक, ठीक है। तो ये दीपिका टीकाकार के अनुसार था कि अगर one fourth part that is quarter part अगर पानी बचता है कंटेनर में, तो, तो फिर वो रेड्यूस करेगा अपना इसको वात दोष को, और अगर वन फोर्थ पार्ट इवेपोरेट हो जाता है तो वो रेड्यूस करेगा अपना पित्त दोष को, ठीक है। और अगर हाफ रेड्यूस हो जाता है तो वो कफ दोष को कम करेगा, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट देखते हैं। तो ये सब किसकी बात हो रही है तो पता चला ना, ये एक नॉर्मल जो गर्म पानी किया है हमने, नॉर्मली जो गर्म पानी किया है उसी की बात हो रही है, ठीक है। तो उसी को उष्णोदक बोला गया है। तो अभी वो कितना कितना बचता है, कितना इवेपोरेट होता है, उसके बेसिस पे इन लोगों ने डिजीजेस का बताया कि कौन सी कौन सी डिजीज़ को कम करेगा, ठीक है, मतलब कौन से कौन से सॉरी दोष को कम करेगा उसका बताया। उसके बाद है ओपिनियन ऑफ महर्षि सुश्रुत। तो अभी महर्षि सुश्रुत के अनुसार क्या क्या है, मतलब महर्षि सुश्रुत ने क्या बोला था कि if only quarter part of the water is evaporated, मतलब कि अगर वाटर का सिर्फ वन फोर्थ पार्ट अगर इवेपोरेट हुआ है तो इट मिटिगेट्स वात दोष, तो ये क्या करेगा, वात दोष को कम करेगा, ठीक है।
If the water is half reduced, अगर वाटर जो है वो हाफ रिड्यूस्ड हो गया, ठीक है, आधा कम हो गया, तो इट मिटिगेट्स पित्त दोष, तो ये पित्त दोष को कम करेगा। If only quarter part is left, अगर सिर्फ वन फोर्थ पार्ट बचा है अंदर और थ्री फोर्थ पार्ट इवेपोरेट हो गया, the water will mitigate कफ दोष, ठीक है। तो ये अपनी अपनी बात है, दीपिका टीकाकार ने कुछ बोला था और आचार्य सुश्रुत ने कुछ बोला है, तो अपनी अपनी बातें इसमें लिखी गई है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको चाहे तो छोड़ भी सकते हैं इस पॉइंट को। The boiled water that is stable, froth free and clean with no sediment is ushnodaka. जो बॉइल्ड वाटर है वो स्टेबल होना चाहिए, उसमें कोई भी फ्रॉथ, फ्रॉथ मतलब होता है झाग, ठीक है। जैसे अभी देख, आ, कोई शरब होता है, शरब अपन डालते हैं, जैसे अपना ये हो गया रीन वीन, कोई भी शरब हो गया, शरब डालते हैं, उसके बाद पानी डालते हैं तो एक झाग क्रिएट होता है ना, तो उसी को बोलते हैं फ्रॉथ, ठीक है। तो जो, जो बॉइल्ड वाटर है वो स्टेबल होना चाहिए, उसके अंदर कोई भी फ्रॉथ नहीं होना चाहिए, फ्रॉथ मतलब झाग नहीं होना चाहिए, और क्लीन होना चाहिए, एकदम क्लीन होना चाहिए, ठीक है। और उसके नीचे कोई भी जमा हुआ नहीं होना चाहिए, कुछ भी, कुछ भी पार्टिकल मतलब ऐसे कुछ कचरा वचरा नीचे जमा नहीं हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसको बोलेंगे उष्णोदक, ठीक है। तो the boiled water that is stable, froth free and clean with no sediments is ushnodaka. It mitigates of all the three doshas, ये तीनों दोषों को कम करेगा, ठीक है। तो त्रिदोष शामक है ये वाटर जो है, इस टाइप का जो वाटर होता है, उष्णोदक जो होता है वो त्रिदोष, त्रिदोष शामक है, ठीक है। तो it mitigates of all the three doshas. The water is used when it is relatively cooler. Water कब यूज होगा? जब ये रिलेटिवली कूलर होगा, मतलब कि ठंडा होगा, with no vapours on its surface. मतलब कि हमने अभी बॉयल किया वाटर को, ठीक है। वाटर को बॉयल करने के बाद उसमें से क्या होगा कि जब ये बॉयल होने लगेगा तो ऊपर से वेपर्स निकलने लगेंगे, ठीक है। तो उसको क्या करना है, ठंडा होने देना है। ठंडा होने देंगे, तब तक ठंडा होने देंगे जब तक कि उसके वेपर्स बंद नहीं हो जाते। ऐसा नहीं कि एकदम से ठंडा पूरा हो गया, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। उसमें से जब तक वेपर्स बंद नहीं होते आने तब तक उसको ठंडा होने देंगे, ठीक है। और जैसे वेपर्स बंद हो जाएंगे आने, उसको हम यूज़ में ले सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। तो यहाँ पर हमारा जो ये उष्णोदक था, उष्णोदक, अ, UPKALPANA वो खत्म हो गया। अभी नेक्स्ट UPKALPANA है kshirpaka kalpana, ठीक है। तो ये kshirpaka kalpana जो है वो क्वाथ कल्पना का चौथा UPKALPANA है। तो kshirpaka kalpana में देखते हैं, kshirpaka kalpana क्या है कि Kshirpaka is a unique preparation found in Ayurveda pharmo pharmacopoeia where milk is the media of administration. तो क्षीरपाक एक टाइप का यूनिक प्रिपरेशन है जिसमें हम, अ, मिल्क का यूज़ करते हैं, ठीक है। मिल्क जो होता है वही मेन मीडिया होता है जिसमें हम ड्रग्स को ऐड करते हैं, ठीक है, ड्रग्स को ऐड करते हैं। तो मेन जो मीडिया है वो क्या है, मिल्क है इसमें, kshirpaka kalpana में।
तो अभी नेक्स्ट देखते क्या लिखा है। यूजुअली द तीक्ष्ण एंड कषाय रस प्रधान एस्ट्रोजन द्रव्य are selected here. Intention here is to bring down the तीक्ष्णता and to mask the कषाय of the drug with the help of मधुर रस एंड मधुर विपाक ऑफ शीर मिल्क। तो यहाँ पर जो जनरली ड्रग्स हम यूज़ करते हैं वो उन ड्रग की जो क्वालिटी होती है वो तीक्ष्णता एंड कसाय रस का होता है। मतलब कि जो जिन ड्रग्स का रस तीक्ष्णता, तीक्ष्ण एंड कसाय है उन ड्रग को हम यूज़ करते हैं, ठीक है, उन ड्रग्स को हम यूज़ करते हैं, क्योंकि जो मिल्क होता है वो मधुर रस और मधुर विपाक टाइप का होता है। तो ये क्या करता है कि जो तीक्ष्णता होती है उसको कम कर देता है। मिल्क जो होता है वो तीक्ष्णता को कम कर देता है ड्रग की, और जो कषायता होती है उसके ऊपर एक मास्क, एक लेयर फॉर्म कर देता है, ठीक है। तो ऑल ओवर क्या बोलना चाह रहा है कि, अ, जो तीक्ष्णता और कषाय रस टाइप के जो द्रव्य होते हैं, ठीक है, उनको हम सेलेक्ट करते हैं इस प्रोसेस में, kshirpaka kalpana में उनको हम सेलेक्ट करते हैं। और उसके बाद क्या करते हैं कि उसको जो है मिल्क उसमें डालते हैं। उससे क्या होता है कि मिल्क की वजह से उसका जो तीक्ष्णता होता है, जो द्रव्य है उसका जो तीक्ष्णता है वो कम हो जाता है, और जो कषायता है वो उसके ऊपर एक मास्क क्रिएट हो जाता है, ठीक है, कषायता के ऊपर एक मास्क क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से <clears throat> उसका जो है नेचर टोटली चेंज हो जाता है, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है टोटली, ठीक है। और ये किसकी वजह से होता है? ये मिल्क की मधुर रस और मधुर विपाक की वजह से होता है, इतना कुछ। तो अभी फिर से एक बार पढ़ के बताता हूँ। यूजुअली द तीक्ष्णता एंड कषाय रस प्रधान द्रव्य are selected here. Intention here is to bring down the तीक्ष्णता and to mask the कषाय of the drugs with the help of मधुर रस एंड मधुर विपाक ऑफ क्षीर मिल्क। तो अभी क्षीरपाक का डेफिनेशन देख लेते हैं। क्षीरपाक का डेफिनेशन क्या है? तो four references are as below. According to Sharangdhara, Kshirpak is the preparation where in the drug औषध द्रव्य milk, goshira and the water jal are considered in the ratio of one is to eight is to thirty two. तो शारंगधारा के अनुसार क्या बोला गया है कि क्षीरपाक एक ऐसे टाइप का प्रिपरेशन है जिसमें हम ड्रग को लेते हैं, मिल्क को लेते हैं और वाटर को लेते हैं। तो ड्रग कितना होना चाहिए? 1 पार्ट, मिल्क कितना होना चाहिए? 8 पार्ट एंड वाटर होना चाहिए 32 पार्ट। तो कितने रे-, कौन से रेशियो में देंगे? One is to eight is to thirty two, ठीक है। ड्रग, मिल्क एंड वाटर लेंगे one is to eight is to thirty two ratio में रिस्पेक्टिवली। उसके बाद क्या है, all there All these are taken in a clean stainless steel vessel and boiled over mild fire until only milk part remains. तो ये जो है, ये जो हमने लिया है ड्रग को वन वन पार्ट में, फिर मिल्क को एट पार्ट में एंड वाटर को थर्टी टू पार्ट में, इसको लेना है स्टील स्टेनलेस स्टील वेसल में डाल देना है, ठीक है, स्टेनलेस स्टील वेसल में डाल देना है और उसके बाद उसको बॉईल करना है माइल्ड फायर पे, ठीक है, धीमी आंच पे उसको बॉईल करना है और तब तक बॉईल करना है जब तक कि सिर्फ मिल्क पार्ट नहीं बच जाता अंदर, ठीक है, जब तक कि मिल्क पार्ट बचेगा तब तक उसको बॉईल करना है, ठीक है, सिर्फ मिल्क पार्ट ही दिखना चाहिए हमको अंदर, उसके अलावा कोई भी पार्ट नहीं दिखना चाहिए, वाटर को पूरी तरह से इवोपरेट कर देना है। उसके बाद later the liquid is filtered and administered once or twice daily. अब क्या करना है कि जो लिक्विड बचा है, जो मतलब कि मिल्क पार्ट बचा है, उसको फिल्टर कर लेना है। उसके बाद उसको एडमिनिस्टर मतलब कि उसको डोजेस फॉर्म में देना है। तो डोजेस क्या रहेगा यहाँ पर, एक से दो टाइम डेली बेसिस पे, ठीक है, दिन में एक से दो टाइम डेली बेसिस पे देना है ल्यूकवार्म स्टेट में। ल्यूकवार्म मतलब कि ज़्यादा ना ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, ठीक है, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, उसको बोलते हैं ल्यूकवार्म स्टेट। तो आ, एक आ, दिन में एक से दो बार देना है, डेली बेसिस पे देना है और जो हम लिक्विड जो फिल्ट्रेट देंगे वो ल्यूकवार्म स्टेट में होना चाहिए। और इसका जो डोजेस है वो है टू पल नाइन्टी सिक्स एम एल, ठीक है, नाइन्टी सिक्स एम एल फॉर्म में देना है। तो एक बार पढ़ के देख लेते हैं। Later the liquid is filtered and administered once or twice daily in lukewarm state in the doses of two पल नाइन्टी सिक्स एम एल, ठीक है। इसके बाद क्या है, this Kshirpak is in general cure शूल, स्पेशली उदर शूल एंड आम इंडाइजेशन। तो ये जो क्षीरपाक है, kshirpaka kalpana, ये कौन सी डिजीज को क्योर करती है, तो ये करती है शूल। शूल उसमें भी कौन सा, उदर शूल। उदर शूल मतलब होता है स्टमक पेन, ठीक है, तो स्टमक पेन को ठीक करती है ये जो अपना क्षीरपाक बनाया हमने, ठीक है। तो क्षीरपाक जो है वो कौन सी डिजीज को कम करता है, तो स्टमक पेन को, एंड आम दैट इज इंडाइजेशन, इंडाइजेशन को भी ठीक करता है, ठीक है। तो और अभी नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, तो kshirpaka kalpana की प्रिकॉशंस। तो हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेने होते हैं kshirpaka kalpana बनाते समय, तो वो देख लेते हैं one by one. The drug material used should be in coarse powder form. The drug material used should be in coarse powder form. तो हम जो ड्रग मटेरियल ले रहे हैं वो कोर्स पाउडर फॉर्म में होना चाहिए। उसके बाद it should be cooked on mild fire throughout the process. इसको धीमी आंच पे पूरे प्रोसेस, पूरे जित-, जब तक ये पूरा बन नहीं जाता kshirpaka kalpana, तब तक इसको धीमी आंच पे हमें सेकना है, ठीक है, धीमी आंच पे ही रखना है, दैट इज माइल्ड फायर पे ही रखना है throughout the process. There are no confirmatory test to assess the completion. किसी भी टाइप का कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है कि कम-, जब कंप्लीशन हो जाता है, जैसे kshirpaka kalpana बन गया, इसको टेस्ट करने के लिए कोई भी कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है, ठीक है। तो हमें एक र-, रफली अंदाज़ा लगाना पड़ता है। सो इट इज़ रफली assessed over the quantity of milk taken for the preparation, ठीक है। तो हमें एक रफली अंदाज़ा लगाना पड़ता है कि अभी kshirpaka kalpana बन गया है। जब हम सिर्फ, अ, मिल्क पार्ट रह जाता है इसमें वेसल में सिर्फ मिल्क पार्ट रह जाता है, तो हमें समझ जाना चाहिए कि तभी kshirpaka kalpana जो है उसका प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है बनने का, ठीक है। बाकी इसका कोई भी ये नहीं है, कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है kshirpaka kalpana का। This preparations are for instant use only. अब जो ये हमने kshirpaka kalpana बनाया है वो उस इंस्टेंट यूज़ के लिए ही है सिर्फ। kshirpaka kalpana जनरल यूजेस, ठीक है, kshirpaka kalpana का जनरल यूज है। This preparations are good medicaments, this preparations are good medicaments, मतलब कि ये मेडिसिनल पर्पस के लिए, पर्पसेस के लिए बहुत बढ़िया है, ठीक है। दे आर पैलेटेबल, ठीक है, इनका टेस्ट जो है वो बहुत बढ़िया होता है, प्लीजेंट टेस्ट होता है, वेरी मच न्यूट्रिटिव, न्यूट्रिटिव भी अच्छा खासा होता है, and widely used in different disease condition, और बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है अलग अलग डिजीजेस के लिए, ठीक है, अलग अलग बीमारी के लिए ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Here the drug effect is prolonged because of the colloidal form of the fat present in the milk. Digestion of colloidal fat takes longer time. मतलब कि जो हम ड्रग यूज़ करते हैं kshirpaka kalpana में, उसका जो इफेक्ट है वो प्रोलॉन्ज्ड रहता है, लॉन्ग टाइम तक रहता है, क्योंकि जो मिल्क है उसमें colloidal form of fat present होता है, ठीक है, जो कोलॉइडल फैट होता है वो मिल्क में प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये इजीली डाइजेस्ट नहीं होता, ठीक है, जल्दी से डाइजेस्ट नहीं होता, और उसी की वजह से जो ये है ड्रग जो है, ड्रग का इफेक्ट जो है वो भी लंबे समय तक रहता है, ठीक है। तो कोलॉइडल फैट जो है वो प्रेजेंट होता है मिल्क में, जो कि इजीली डाइजेस्ट नहीं होता, लॉन्ग टाइम लेता है डाइजेस्ट होने में, जिसकी वजह से इसका जो इफेक्ट है ड्रग का वो भी लॉन्ग टाइम तक देखने को मिलता है, ठीक है। These preparations are preferred in Pittaj Prakriti persons and, uh, and Paittik Vyadhi, ठीक है। तो ये जो प्रिपरेशन है वो प्रीफर किया जाता है पित्तज प्रकृति पर्सन्स को, मतलब कि जो ये kshirpaka kalpana है ये पित्तज प्रकृति लोगों को ऐसे प्रेफर किया जाता है, ज़्यादा दिया जाता है। kshirpaka kalpana doses and adjuvant, तो kshirpaka kalpana का डोजेस क्या है? No classical text specifies so kwath doses that is द्विपल but it has to be decided on रोगी रोगबल। तो kshirpaka kalpana का जो डोज है वो क्वाथ कल्पना का डोज के जैसा ही है, मतलब कि द्विपल हमें देना होता है, लेकिन हमें जो पेशेंट है उसका स्ट्रेंथ, उसकी उसका स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ और उसकी क्या है, उसको क्या कोई डिजीज कंडीशन तो नहीं है, वो सब हमें देखना होता है, ठीक है। वो सब देख के फिर हमें ये जो इसका डोज है वो देना चाहिए। मतलब कि पर्सन टू पर्सन वेरी करता है डोज अकॉर्डिंगली कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसको कोई डिजीज़ तो नहीं है, उसके हिसाब से डोज जो है वो वेरी करता है। लेकिन जनरल डोज जो है वो है क्वाथ कल्पना को जो डोज होता है वही है, मतलब कि द्विपल 96 M L. It is given along with sugar और any of the powder of medicinal drugs. ये जो kshirpaka kalpana है, ठीक है, ये जो kshirpaka kalpana है वो दिया जाता है शुगर और कोई भी जो पाउडर मेडिसिनल ड्रग्स होते हैं उनके साथ ये kshirpaka kalpana दिया जाता है, ठीक है। तो ये एक तरीके से प्रक्षेपक द्रव्य हो गए कि it is given along with sugar और any of the powders of medicinal drugs. अब kshirpaka kalpana का एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो kshirpaka kalpana का एडवांटेजेस क्या क्या है? Milk media brings down the तीक्ष्णता ऑफ द ड्रग यूज्ड भल्लातक क्षीरपाक। तो जो मिल्क मीडिया है, जो हम मिल्क यूज़ करते हैं, वो क्या करता है कि ड्रग का तीक्ष्णता कम कर देता है, ठीक है, ड्रग का तीक्ष्णता कम कर देता है। और इसमें एग्जाम्पल क्या आएगा तो भल्लातक क्षीरपाक, ठीक है। फिर digestion, absorption and assimilation of the milk fat present in colloidal form will be slow, which in turn minimizes toxic effect of तीक्ष्णता, तीक्ष्ण द्रव्य and help in enhancing its medicinal effect. तो जो डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन है मिल्क का, ठीक है, जो मिल्क फैट होता है उसका डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन है वो बहुत स्लो रहता है, क्योंकि उसके अंदर कोलॉइडल फैट प्रेजेंट होता है और कोलॉइडल फैट प्रेजेंट होने की वजह से वो इजीली डाइजेस्ट नहीं होता मिल्क, ठीक है, क्योंकि कोलॉइडल फैट को डाइजेस्ट होने में टाइम लगता है, लंबा समय लगता है, वो इजीली डाइजेस्ट नहीं होता है। इसकी वजह से इसका डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन जो है मिल्क का वो बहुत स्लो रेट में होता है, जिसकी वजह से जो टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं, किसी भी ड्रग के टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं वो मिनिमाइज हो जाता है, क्योंकि जल्दी से एब्जॉर्ब नहीं होगा तो उसका टॉक्सिक इफेक्ट भी जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए मिनिमाइज हो जाता है, ठीक है। तो टॉक्सिक इफेक्ट मिनिमाइज हो जाता है उसकी वजह से। अ, ये, ये तो जो टॉक्सिक, टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं वो कौन से द्रव्य के होते हैं, तो तीक्ष्ण द्रव्य के होते हैं। तीक्ष्ण द्रव्य के कुछ टॉक्सिक इफेक्ट्स होते हैं, लेकिन वो, अ, फास्ट ये नहीं हो रहा है, एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि टॉक्सिक इफेक्ट कम हो जा रहे हैं तीक्ष्ण द्रव्य के। And help in enhancing medicinal effects, और मैंने मेडिसिनल इफेक्ट्स को, को भी एकदम, अ, ये हेल्प करता है एनहेंस करने में। उसके बाद है it mask the unpalatability and unwanted effect of kashaya rasa present in the drug with the madhur rasa and madhur vipak of the milk media. तो ये क्या करता है कि जो अनपैलेटेबिलिटी है, मतलब कि जो, अ, घटिया टेस्ट होता है एकदम, मतलब बेकार टेस्ट जो होता है, नॉट प्लीजेंट टेस्ट होता है, उसको मास्क कर देता है मिल्क। और जो अनवन-, अनवांटेड इफेक्ट्स होते हैं, जो मतलब किसी काम के इफेक्ट्स नहीं होते, ठीक है, इरेगुलर जो इफेक्ट्स होते हैं, अ, किसी काम के इफेक्ट नहीं होते, उनको जो होता है ये मिल्क मास्क कर लेता है, ठीक है। जो मतलब कसाय रस होता है, कसाय रस के जो अनवांटेड इफेक्ट होते हैं और जो, अ, एकदम अनप्लीजेंट टेस्ट होता है, उनको ये मास्क कर लेता है, मतलब कि उनको ऊपर एक लेयर क्रिएट कर देता है। और ये किस वजह से कर पाता है, तो जो मिल्क होता है उसका मधुर रस होता है और मधुर विपाक होता है, तो ये इन, इन, अ, क्वालिटी की वजह से ये कषाय रस की जो अनप्लीजेंट टेस्ट होता है और अनवांटेड इफेक्ट होता है उसके ऊपर मास्क एक लेयर बना पाता है, ठीक है। तो it marks the unpleasant that is unpalatability and unwanted effect of kashaya rasa present in the drugs with the madhur rasa and madhur vipak of the milk media. तो एग्जाम्पल क्या आएगा, अर्जुन क्षीरपाक। तो इसका एग्जाम्पल क्या आएगा, अर्जुन क्षीरपाक।
तो अभी लास्ट देख लेते हैं, milk as it is rich in protein and calcium will be good nutrients, so along with the medicinal value even, uh, nutritional balance is also maintained by these preparations. तो मिल्क क्या है, रिच विथ प्रोटीन होता है, मिल्क के अंदर बहुत सारा प्रोटीन होता है और कैल्शियम होता है, जिसकी वजह से ये गुड न्यूट्रिएंट है, एकदम बढ़िया न्यूट्रिएंट भी है। तो ये मेडिसिनल वैल्यू तो इसकी रहती ही रहती है, लेकिन साथ में इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू भी रहेगी। तो ये क्या करेगा कि न्यूट्रिशनल बैलेंस भी बनाए रखेगा और इसकी मेडिसिनल वैल्यू की वजह से ये ट्रीटमेंट भी करता रहेगा डिजीज़ की। इसके बाद एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो क्षीरपाक कल्पना के एग्जाम्पल्स क्या क्या है, तो अर्जुन क्षीरपाक, रसोन और लहसुन क्षीरपाक, ये दो एग्जाम्पल्स है, ठीक है, अर्जुन क्षीरपाक एंड रसोन और लहसुन क्षीरपाक। तो अभी अर्जुन क्षीरपाक जो है इसका देख लेते हैं। तो अर्जुन क्षीरपाक का जो इंग्रेडिएंट्स है वो क्या है, तो अर्जुन बाक, अर्जुन का बाक लेना का है वन पार्ट, एंड फिर गोक्षीर, गोक्षीर मतलब होता है मिल्क, एट पार्ट लेना है, ठीक है, काउ मिल्क जो होता है उसको गोक्षीर बोलते हैं, वो एट पार्ट लेना है। उसके बाद जल जो है, जो वाटर है वो लेना है थर्टी टू पार्ट, ठीक है। अब जो ये इंग्रेडिएंट है अर्जुन बाग, गोक्षीर एंड जल, इनको, अ, ये अभी इनका मेथड ऑफ प्रिपरेशन देख लेते हैं। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है अपना ये अर्जुन क्षीरपाक का, तो all the ingredients are taken together in a clean stainless steel vessel placed over mild fire and cooked until only the milk part remains. तो जो ये ऊपर के इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट्स है इनको क्लीन स्टेनलेस स्टील वेसल में लेना है, ठीक है। उसको क्या करना है फिर, जो माइल्ड फायर है, धीमी आंच पे उसको कुक करना है, और तब तक कुक करना है जब तक कि सिर्फ मिल्क पार्ट अंदर नहीं बच जाता, ठीक है। जब तक मिल्क पार्ट अंदर बच नहीं जाता तब तक उसको कुक करना है। उसके बाद later it is filtered through a clean cloth, later it is filtered through a clean cloth and the filtrate is used as Arjun Kshirpak for different therapeutic purposes. उसके बाद क्या करना है, इसको फिल्टर कर लेना है क्लीन क्लॉथ से, और उसके बाद जो फिल्ट्रेट अभी, अ, बचा है उसी को बोलेंगे अर्जुन क्षीरपाक, और ये डिफरेंट डिफरेंट थेरेपेटिक पर्पसेस के लिए यूज़ किया जाएगा। इसके बाद अर्जुन क्षीरपाक का डोजेस देख लेते हैं, एडजुवेंट देख लेते हैं एंड थेरेपेटिक यूटिलिटी देख लेते हैं। तो Arjun Kshirpak is administered in the doses of two पल। तो अर्जुन क्षीरपाक जो है वो दिया जाता है, अ, टू पल में, टू पल के डोजेस में, दैट इज 96 ग्राम, ठीक है, अलॉन्ग विथ शुगर और हनी। तो इसके साथ हम शुगर और हनी भी दे सकते हैं, ठीक है। तो शुगर और हनी के साथ देना है, अ, 96 ग्राम ऑफ अर्जुन क्षीरपाक, ठीक है। It is useful in all types of हृदय रोग, ये जो है हर टाइप के हृदय रोग में यूजफुल है, ठीक है, जितने भी कार्डियक एलिमेंट्स हैं। एक, अ, ठीक है। उसके बाद अभी रसोन और लहसुन क्षीरपाक, अभी नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, रसोन और लहसुन क्षीरपाक, लहसुन क्षीरपाक देख लेते हैं। तो इसका इंग्रेडिएंट क्या रहेगा, तो लहसुन रहेगा, ठीक है, एक पार्ट लहसुन एक पार्ट रहेगा, फिर गोक्षीर दैट इज काउ मिल्क रहेगा एट पार्ट, एंड जल दैट इज वाटर रहेगा एट पार्ट। उसके बाद मेथड ऑफ प्रिपरेशन देख लेते हैं। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, लहसुन is purified by the husking, लहसुन is purified by the husking its bulbs and soaking them overnight in butter milk. तो लहसुन को पहले प्यूरिफाई करना पड़ेगा हमें, ठीक है, लहसुन को क्या करना पड़ेगा, पहले प्यूरिफाई करना पड़ेगा। और वो प्यूरिफाई कैसे होगा, कि उसका जो लहसुन का बल्ब है उस लहसुन के बल्ब को लेना है, उसका छिलका निकाल देना है और उसके बाद उसको सोक करना है पूरी रात के लिए छाछ में, बटर मिल्क में, ठीक है। बटर मिल्क मतलब होता है छाछ, ठीक है, जो खट्टी खट्टी लगती है। तो जो बटर मिल्क है, छाछ है, उसमें पूरी रात के लिए भिगो के रखना है लहसुन को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डे द लहसुन milk and the water are taken in one is to eight is to eight ratio in the clean stainless steel vessel placed over mild fire. उसके बाद नेक्स्ट डे क्या करना है, वो लहसुन जो हमने छाछ में पूरी रात के लिए भिगो के रखा था उसको लेना है लहसुन को, और उसके बाद उसको मिल्क, लहसुन लेना है, मिल्क लेना है और वाटर लेना है। कौन से रेशियो में, one is to eight is to eight, मतलब वन पार्ट लहसुन लेना है, एट पार्ट मिल्क लेना है और एट पार्ट वाटर लेना है, और उसको स्टेनलेस स्टील वेसल में डाल देना है और उसके बाद उसको धीमी आंच पे उसको बॉईल करना है, ठीक है, धीमी आंच पे उसको कुक करना है। उसके बाद the mixture is cooked until only milk part remains, ठीक है, धीमी आंच पे उसको कुक करना है जब तक कि सिर्फ मिल्क पार्ट उसमें बच नहीं जाता। उसके बाद later the remaining milk is filtered. अब जो बाद में क्या होगा कि जो आ, मिल्क है, जो बचा हुआ मिल्क है वो उसको हम फिल्टर करेंगे, मतलब कि जब मिल्क पार्ट हम बच गया है बॉईल करने के बाद, उसको अब जो वो मिल्क पार्ट है उसको फिल्टर करेंगे, उसके बाद उसको हम यूज़ करेंगे थेरेपेटिक पर्पसेस के लिए। और जो हमें जो आ, फिल्टर करने के बाद जो मिला है हमें फिल्ट्रेट मिला है, उसी को बोलेंगे लहसुन क्षीरपाक, ठीक है। फिल्ट्रेट करने के बाद जो मिला हमें उसी को बोलेंगे लहसुन क्षीरपाक। उसके बाद डोजेस देख लेते हैं। तो डोजेस क्या है, लहसुन क्षीरपाक is administered in doses of two पल नाइन्टी सिक्स एम एल, ठीक है। तो लहसुन क्षीरपाक जो है हम दिया जाएगा टू पल के डोजेस में, that is ninety six M L, और ये इसके साथ दिया जाएगा शुगर और हनी, ठीक है, एज ए प्रक्षेपक द्रव्य शुगर एंड हनी दिया जाएगा इसके साथ, ठीक है। It is a good appetizer, ये अच्छा एपेटाइजर है, मतलब कि अग्निदीपक, मतलब कि भूख, भूख क्षमता को बढ़ा देगा, ठीक है, मतलब भूख ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा। It is a good appetizer and digestive, मतलब कि आम पाचक, ठीक है, डाइजेशन भी अच्छा खासा इससे हो जाएगा। तो ये था इसका, इसका लहसुन क्षीरपाक का। It is found beneficial in आमवात। अच्छा, लहसुन क्षीरपाक कौन से कौन से डिजीजेस में काम आता है, तो it is found beneficial in आमवात, ज्वर, संधिवात एंड अदर डिजीज ऑफ वात दोष। तो जितने भी वात दोष की डिजीजेस है वो, फिर आमवात, ज्वर, संधिवात, ये सब में जो है लहसुन क्षीरपाक काम आएगा। It is found beneficial in आमवात, ज्वर, संधिवात एंड अदर डिजीजेस ऑफ वात दोष, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है लाक्षरस, ठीक है। तो लाक्षरस क्या होता है वो देख लेते हैं। तो लाक्षरस क्या है, पहली बात तो ये देख लेते हैं कि जो कल्क कल्पना, सॉरी जो क्वाथ कल्पना है, क्वाथ कल्पना की ये पांचवी UPKALPANA है, ठीक है। लाक्षरस पांचवी UPKALPANA है क्वाथ कल्पना की। तो इसमें देख लेते हैं। तो लाक्षरस is water extract obtained by boiling one part of laksa of plant Laccifer lacca in dola yantra with six parts of water.
तो लाक्षरस क्या है कि एक तरीके का वाटर एक्सट्रैक्ट है, ठीक है, वाटर एक्सट्रैक्ट है। पहली बात तो ये लाक्सा होता क्या है, तो लाक्सा मतलब होता है अपना रेजिन, जो लैक इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है, लैक इंसेक्ट होते हैं जिसको बोलते हैं लेसिफल लेका, उनका साइंटिफिक नेम है लेसिफल लेका। तो जो लैक इंसेक्ट्स होते हैं वो एक रेजिन सिक्रेट करते हैं, ठीक है। अब जो वो रेजिन सिक्रेट करते हैं उसी रेजिन को हम कलेक्ट करते हैं और फिर हम क्या करते हैं कि उसको दोला यंत्र में उसका जो एक्सट्रैक्ट है, जो रेजिन है, उसका एक्सट्रैक्ट हम निकालते हैं वाटर में, वाटर मीडिया के थ्रू, ठीक है। तो उसके एक पोटली में हम रेजिन को एक पोटली में बांध के दोला यंत्र में लटका देते हैं, ठीक है। फिर उसके अंदर हम वाटर ऐड करते हैं उसके अंदर, ठीक है। फिर six parts of water add करते हैं और उसके बाद जो ये पोटली हमने जो बांधी है वो पोटली उस वाटर में डूब जाती है। फिर उसके बाद क्या होता है कि हम उसको जब बॉईल करते हैं तो वो धीरे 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 उसके अंदर से जो इम्पोर्टेंट एजेंट्स होता है वो जो रेजिन्स हमने बांधा था उसके अंदर का एजेंस सारा उस वाटर में आ जाता है, फिर हम उसको यूज़ कर लेते हैं। तो उसी को बोलते हैं लाक्षरस। तो अभी देख लेते हैं, laksharas is water extract obtained by boiling one part of laksha of plant Laccifer lacca in dola yantra with six parts of water, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया। अभी क्या किया, वो जो है सिक्स पार्ट्स ऑफ वाटर लिया हमने दोला यंत्र में और रेजिन लिया, that is लाक्षरस लिया, वन पार्ट, वन पार्ट लाक्षरस लिया और सिक्स पार्ट वाटर लिया है। उसके बाद potli having powdered laksha is suspended in dola yantra. तो जो पोटली है, ठीक है, एक कपड़े की एक पोटली बनाई जाती है, तो उस वो पोटली है उसमें हमने क्या डाला है, तो वन पार्ट पाउडर लाक्ष डाला है, ठीक है। जो लाक्ष है उसका पाउडर पार्ट डाला है वन, वन पार्ट, ठीक है। पोटली हैविंग पाउडर लाक्ष is suspended in dola yantra, ठीक है। तो डोला यंत्र में उसको लटका देना है उस पोटली को। उसके बाद with water as liquid media, अब जो सिक्स पार्ट वाटर लिया था उसको हमने वो, वो डोला यंत्र में ऑलरेडी डाला हुआ है, ठीक है। द डोला यंत्र is placed over mild fire. अब, अब क्या होगा कि धीमी आंच पे डोला यंत्र को रख देना है। Boiled over mild fire until all the agents of the laksha comes into the liquid. जब तक कि वो जो एजेंट्स है, वो जो लाक्ष रस का जो अपना ये जो ये लिया था, अपने रेजिन लिया था, जो लाक्ष था, उसका जो पूरा एजेंट्स जब तक वाटर में नहीं आ जाता तब तक उसको धीमी आंच पे उसको गर्म करते जाना है, ठीक है। धीमी आंच पे गर्म करते रहना है जब तक कि जितना भी एजेंट्स पार्ट है वो जो लाक्ष के अंदर वो वाटर में नहीं आ जाता तब तक उसको गर्म करना है। The liquid is reduced to one fourth approximate mark to understand the stage where the drug agents come into the liquid media and filtered through a clean cloth for 21 times. तो हमें कब पता चलेगा कि वो जो है एजेंट जो है रेजिन का वो लिक्विड में आ चुका है, वाटर में आ चुका है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो इसका एक अप्रोक्सीमेट एक मार्क लगाया गया है कि हमें जो वाटर है वो वन फोर्थ तक रेड्यूस करना है, ठीक है। बॉईल कर करके वाटर को वन फोर्थ पार्ट तक रेड्यूस कर लेना है और जब ये वन फोर्थ पार्ट तक रेड्यूस हो जाएगा तब हमें ये समझ लेना है कि जितना भी उस पोटली में हमने रेजिन, पाउडर रेजिन बांधा था वो, वो जो है उसका पूरा एजेंस वाटर में आ चुका है, ठीक है, उसका पूरा एजेंस वाटर में आ चुका है जब वाटर वन फोर्थ पार्ट तक रिड्यूस हो जाएगा। अब जो वो तो है एक्सट्रैक्ट, जो अपना वाटर में जो है पूरा एजेंस आ चुका है। अब क्या करना है कि उस वाटर को लेना है और फिल्टर कर लेना है। कितनी बार? Twenty one times, twenty one times उस वाटर को फिल्टर करना है, ठीक है। अब क्या करना है, this thick brick red colour filtrate is called as laksharas. अब वो 21 टाइम्स फिल्टर करने के बाद जो फाइनल फिल्ट्रेट फॉर्म हमें जो मिला है वो लाल कलर को होगा, एकदम ब्रिक रेड कलर होगा, ब्रिक रेड कलर होगा, ठीक है, ईंट के जैसा कलर होगा उसका, एकदम लाल कलर, तो उसी को बोलेंगे लाक्षरस। And is used further for therapeutic purposes. तो उसको बाद में हम यूज कर लेंगे थेरेप्यूटिक पर्पसेस के लिए, ठीक है। The liquid is reduced to one fourth approximate mark to understand the stage where the drug agents come into the liquid media and filtered through a clean cloth for 21 times. This thick brick red colored filtrate is called as Laksharas and is used further for therapeutic purposes. ठीक है, अब यहाँ पर डोजेस देख लेते हैं, ठीक है, लाक्षरस का डोजेस देख लेते हैं। तो डोजेस क्या है कि टू पल, that is twenty four M L is the general dose of laksharas. तो सॉरी टू पल नहीं है ये, टू तोला है। तो टू तोला जो है twenty four M L general dose है लाक्षरस का, ठीक है, twenty four M L general dose है लाक्षरस का। उसके बाद क्या है, इट इज इंडिकेटेड इन अश्रकदारा प्रदारा एंड रक्तपित्त। तो इसका जो ये है थेरेपेटिक यूटिलिटी क्या है, तो जो लाक्षरस है वो इंडिकेटेड वो दिया जाता है अश्रकधारा में, प्रदारा में एंड रक्तपित्त में, ठीक है, ये डिजीजेस में दिया जाता है लाक्षरस, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं मांसरस, ठीक है। तो जो मांसरस है वो है छठा UPKALPANA OF kwatha kalpana, ठीक है, क्वाथ कल्पना का ये छठा उपकल्पना है मांसरस। तो मांसरस को देख लेते हैं। A soup prepared by boiling chopped meat with required ratio of water.
तो मांसरस क्या होता है कि एक सूप होता है जो कि प्रिपेयर किया जाता है चॉप्ड मीट को बॉईल करके, ठीक है। जो चॉप्ड मीट होती है उसके अंदर एक रिक्वायर्ड रेशियो डाला जाता है, रिक्वायर्ड रेशियो ऑफ वाटर डाला जाता है और उसके बाद उसको बॉईल किया जाता है और उससे एक सूप फॉर्म हो जाता है, ठीक है। टू फोर सिक्स और eight times water is added to one part of chopped meat. तो टू फोर सिक्स और eight times of water add किया जाता है one part of chopped meat में, ठीक है। चॉप्ड मीट मतलब होता है मटन, ठीक है। तो चॉप्ड मीट में वन पार्ट चॉप्ड मीट में टू फोर सिक्स और eight times of water add किया जाता है, ठीक है। Considering considering the nature of meat, तो मीट का नेचर कैसा है उसके हिसाब से ये जो वाटर है वो ऐड किया जाता है, ठीक है।
The mixture is boiled in a clean stainless steel vessel. The mixture is boiled in a clean stainless steel vessel over moderate fire until the meat part is properly cooked. तो जो वो मिक्सचर है, जो हमने वाटर और
चॉप्ड मीट का जो मिक्सचर लिया है उसको बॉयल करना है क्लीन स्टेनलेस स्टील वेसल में मॉडरेट फायर पे, ठीक है, मतलब कि मध्यम अग्नि पे उसको बॉईल करना है और तब तक बॉईल करना है जब तक कि जो मीट पार्ट है वो बराबर से कुक नहीं हो जाता, बराबर से सेक नहीं जाता, तब तक उसको बॉईल करना है, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं पढ़ लेता हूँ मांसरस का। ये a soup prepared by boiling chopped meat with required ratio of water 2, 4, 6 और 8 times water is added to one part of chopped meat considering the nature of the meat. The mixture is boiled in a clean stainless steel vessel over moderate fire until the meat part is properly cooked. अभी टाइप्स देख लेते हैं। तो मांसरस का टाइप्स क्या क्या है, तो अकृत एंड कृत मांसरस, ठीक है। तो अकृत मांसरस होता है, कृत मांसरस होता है। अकृत मांसरस क्या होता है कि अकृत मांसरस is the one where only the meat that is mamsa and the water are cooked together until the meat part is properly cooked. Here no other spicy ingredients will be added. तो अकृत मांसरस क्या होता है कि इसमें हम सिर्फ पानी और मीट को लेते हैं, ठीक है। मीट मतलब होता है मांस, तो पानी एंड मीट को लेते हैं और उसको कुक करते हैं और तब तक कुक करते हैं जब तक कि वो प्रॉपरली कुक नहीं हो जाता, ठीक है। जो मीट पार्ट है वो प्रॉपरली कुक नहीं हो जाता तब तक कुक करते हैं उसको। यहाँ पर कोई भी स्पाइसी इंग्रेडिएंट जो होते हैं उसको हम यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। कोई भी मिर्च मसाला वसाला कोई भी स्पाइसी इंग्रेडिएंट्स यूज़ नहीं करेंगे अकृत मांसरस में। और जो कृत मांसरस है, ठीक है, कृत जो मांसरस है उसमें क्या करेंगे कि वेरी वेरियस कृत मांसरस is the one where the meat mamsa and the water are cooked together by adding needed quantity of sneha, lavan, जीरक, मरीच, सुंठी and such other spicy drugs. तो जो कृत मांसरस है, कृत मांसरस में क्या है कि यहाँ पर पानी लेंगे, मांस को लेंगे और इसमें कुछ स्पाइसी इंग्रेडिएंट्स भी ऐड कर दिए जाएंगे, ठीक है। स्पाइसी इंग्रेडिएंट्स में क्या क्या आएंगे, आ, आ, ये जीरक, मरीच, सुंठी, फिर अपना स्नेह मतलब तेल, उसके बाद लवण मतलब नमक और भी अदर स्पाइसी ड्रग्स, ठीक है। तो ये सब ऐड किए जाएंगे इसमें, किसमें ऐड किए जाएंगे, कृत मांसरस में, ठीक है। और उसको बॉईल किया जाएगा और उस, उसका एक रस बना दिया जाएगा, सूप बना दिया जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया कृत एंड अकृत मांसरस, ठीक है। तो अकृत मांसरस में क्या था कि हम सिर्फ वाटर और माम मीट को ले रहे थे और उसको कुक कर रहे थे, ठीक है, और उससे एक मांसरस बना रहे थे। और कृत मांसरस क्या है कि कृत मांसरस में जो है हम मीट ले रहे थे, वाटर ले रहे थे और साथ में स्पाइसी ड्रग्स भी ले रहे थे, ठीक है। तो स्पाइसी ड्रग्स भी उसमें ऐड कर रहे थे और उसका मांसरस बना रहे थे। उसके बाद जो है मांसरस प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। तो मांसरस की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है, तो meat soup is तृप्तिकारक, ठीक है। तो मांसरस की प्रॉपर्टीज क्या है, तो मीट सूप इज तृप्तिकारक, मतलब कि वो जो है थर्स्ट को मिटा देता है मीट सूप। एंड हृदय मतलब कि कार्डियोटॉनिक भी है meat soup. It is useful in persons who are emaciated, जो पतले दुबले लोग होते हैं उनके लिए ये जो है अपना मीट सूप जो है वो काफ़ी अच्छा रहता है, ठीक है, यूज़फुल रहता है। और जो वीक होते हैं, कमज़ोर लोग होते हैं, उनके लिए भी मीट सूप काफ़ी अच्छा रहता है। आफ्टर ए क्रॉनिक इलनेस, मतलब किसी बीमारी की वजह से जो लंबे चम-, लंबे समय से चलती आ रही किसी के अंदर बीमारी होती है, उसकी वजह से क्या होता है कि पर्सन जो पेशेंट होता है वो एकदम वीक फील करता है, ठीक है। लंबे समय की बीमारी की वजह से पेशेंट वीक फील करता है, तो उसके लिए भी मीट सूप बहुत बढ़िया रहता है, ठीक है, उसके लिए यूज़फुल रहता है, उसको एनर्जी प्रोवाइड करता है। और lean by nature and have less semen count, और जो <clears throat> नेचुरली भी वैसे जो पतले लोग होते हैं, एकदम एकदम पतले होते हैं, उनके अंदर मतलब वीकनेस भी बहुत होती है नेचुरली, उनके लिए भी मीट सूप बहुत अच्छा रहता है। और जिसका जो सीमेन काउंट है, मतलब जो स्पर्म है, स्पर्म का जो काउंट होता है वो जिसका कम है, उसके लिए भी मीट सूप बहुत बढ़िया रहता है, ठीक है, यूज़फुल होता है। उसके बाद क्या है, तो अभी यहाँ पर हमारा UPKALPANA OF KWATHA KALPANA ख़त्म होता है, ठीक है। यहाँ पर हमने उपकल, क्वाथ कल्पना की उपकल्पना ख़त्म कर दी है सारे हमने। अभी नेक्स्ट कौन सा आता है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इसके बाद हिम कल्पना, ठीक है। तो हमने कल कल्पना का उपकल्पना ख़त्म कर दिया, फिर क्वाथ कल्पना का उपकल्पना भी आज ख़त्म कर दिया हमने। इसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में हिम कल्पना की उपकल्पना, ठीक है। तो बस इतना ही था आज के लिए। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। चलिए मिलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।